नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshitastro master में। मेरे वृषभ लगन एवं वृषभ राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? बात करें फरवरी माह की तो ग्रह गोचर के अनुसार इस माह आपको भाग्य एवं कर्म का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। लंबे समय से अधूरी पड़ी इच्छाओं के साथ अधूरे पड़े कार्य पूर्णतया की ओर चलेंगे। दोस्तों, यह माह भाग्य के संबंध में बहुत ही खास रहने वाला है। भाग्य की प्रबल शक्ति प्राप्त होगी। इस माह छह ग्रह भाग्य भाव पर एकत्रित होंगे। इससे भाग्य पर भिन्न भिन्न प्रकार के राजयोगों का निर्माण होगा, जो आपको सफलता एवं उन्नति की ओर अग्रसर करेंगे। दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस माह में सबसे पहले राशि परिवर्तन करने वाले ग्रह बुद्धि एवं व्यापार कारक बुध से। दोस्तों, चार फरवरी तक बुध कर्म भाव पर ही गोचरस्थ रहेंगे। कार्य, व्यवसाय और व्यापार के संबंध में बुध का यह गोचर काफी सकारात्मक है। कर्म भाव पर बुध का गोचर उत्तम है। चार फरवरी को बुध राशि परिवर्तन कर वक्र अवस्था के कारण वापिस भाग्य भाव में प्रवेश करेंगे। दोस्तों, भाग्य भाव पर चार दिग्गज ग्रह पहले से ही विराजमान है। अब द्वितीय एवं पंचम भाव के स्वामी बुध के प्रवेश से भिन्न भिन्न प्रकार के राजयोगों का निर्माण होगा। भाग्य भाव की मजबूत स्थिति से लक्ष्मी माँ की विशेष कृपा प्राप्त होगी। खूब धन बरसेगा। जमा पूंजी में वृद्धि से बैंक बैलेंस बढ़ेगा। आपके बुद्धिबल, मेहनत, प्रयासों और भाग्य के सहयोग से धन खींचा चला आएगा। बुद्धि कारक बुध की ज्ञान एवं विवेक कारक गुरु के साथ युति से आपकी बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में अभूतपूर्व वृद्धि होगी। आप अपनी बौद्धिक योग्यता से कठिन से कठिन कार्य भी सरलता से संपन्न कर लेंगे। दोस्तों, यह गोचरीय स्थिति आपके भाग्य, धन, लाभ और उन्नति के लिए शुभ फलकारी बनी हुई है। आप अपने बुद्धिबल, बाहुबल और भाग्य बल से सफलता एवं उन्नति करते चले जाएंगे। स्थिति पूर्ण रूप से आपके पक्ष में दिखाई दे रही है। जन्म कुंडली में भी इस अवधि में योग कारक दशा चल रही है तो सोने पर सुहागे जैसा होगा। दोस्तों, संतान के संबंध में भी यह माह बहुत ही उत्तम है। आपकी राशि के लिए बुध संतान भाव के स्वामी है और गुरु भी संतान कारक है। दोनों का ही शुभ भाव नवम भाव में गोचर संतान सुख में वृद्धि करेगा। गुरु की संतान भाव पर शुभ दृष्टि पड़ रही है। संतान क्षेत्र से कोई सुखद समाचार प्राप्त हो सकता है। संतान से संबंधित रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। संतान की कामना के इच्छित व्यक्तियों की कामना पूरी हो सकती है। संतान क्षेत्र के संबंध में भाग्य का भी पूर्ण सहयोग प्राप्त हो रहा है।
दोस्तों, इस माह संतान के संबंध में सुख एवं प्रसन्नता का अनुभव करेंगे। 9 फरवरी से लेकर 11 फरवरी तक चंद्रमा भी भाग्यभाव पर गोचर करेगा। इस अवधि में छह ग्रहों का भाग्यभाव पर भ्रमण भाग्य को मजबूती प्रदान करेगा। दोस्तों, फरवरी माह में बुध के बाद दूसरा राशि परिवर्तन है सूर्य का। दोस्तों, सूर्य 12 फरवरी तक भाग्यभाव में ही गोचरस्थ रहेंगे। भाग्यभाव पर सूर्य के अति शत्रु ग्रह शनि भी गोचरस्थ हैं, परंतु इन दोनों की युति का कोई खास अशुभ प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आपकी राशि के लिए दोनों ही ग्रह योग कारक है। इन दोनों की युति शुभ योग का निर्माण कर रही है। दोस्तों, 12 फरवरी के बाद सूर्य की स्थिति और बेहतर होती दिखाई देगी, क्योंकि 12 फरवरी के बाद सूर्य राशि परिवर्तन कर दसम भाव में प्रवेश करेंगे। दोस्तों, दसम भाव कर्म से संबंधित कुंडली के सब भावों में से महत्वपूर्ण भाव है। दोस्तों, इस भाव में सूर्य का बल कई गुना बढ़ जाएगा। मान सम्मान कारक सूर्य की मजबूत स्थिति से आपका यश, कीर्ति तथा प्रतिष्ठा चारों तरफ फैलेगी। समाज के प्रभावशाली और महत्वपूर्ण व्यक्ति आपके संपर्क में आएंगे तथा उनके माध्यम से आपके कठिन प्रतीत हो रहे कार्य सरलता से संपन्न हो जाएंगे। ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य के कर्म भाव पर गोचर से आपका रुतबा बढ़ेगा। कार्यस्थल पर सब आपको सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। नौकरी पेशा दोस्तों के पदोन्नति के शुभ योग बनेंगे। भाग्यभाव के साथ कर्म भाव की मजबूत स्थिति लाभ, पदोन्नति, प्रगति तथा प्रयासों में सफलता की सूचक है। सूर्य के शुभ भ्रमण से सरकार और पिता का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। राजनीति से संबंधित दोस्तों के लिए इस माह का ग्रह गोचर सफलता के शिखर तक पहुंचा सकता है। महत्वपूर्ण पद प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, आपकी राशि के लिए सूर्य सुख स्थान के स्वामी हैं। कर्म भाव से सूर्य की अपने ही भाव सुख भाव पर दृष्टि पड़ रही है। इस दृष्टि के प्रभाव से सुखों में वृद्धि होगी। घर परिवार में सुख शांति का माहौल देखने को मिलेगा। पारिवारिक सदस्य आपका सम्मान करेंगे तथा आपकी आज्ञा का पालन करेंगे। कर्म भाव पर अधिकार पसंद सूर्य के प्रभाव से आपके प्रभाव और अधिकार क्षेत्र का विस्तार होगा। दोस्तों, सूर्य का यह राशि परिवर्तन आपके लिए अनुकूल रहेगा। सूर्य के बाद तीसरा राशि परिवर्तन है राशि स्वामी शुक्र का। दोस्तों, 21 फरवरी तक शुक्र भाग्य भाव की शुभता में वृद्धि करेंगे। गुरु की ही भांति शुक्र का भी गोचर भाग्य भाव में अति उत्तम और भाग्यवर्धक है। राशि स्वामी के रूप में शुक्र का गोचर शुभता में और अधिक वृद्धि करेगा।
राशि स्वामी के शुभ गोचर से आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आप शारीरिक स्वास्थ्य के साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ, प्रसन्न एवं शांत रहेंगे। विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक रहेगी। दोस्तों, नवम भाव पर शुभ ग्रहों की अधिकता से आप धर्म एवं संस्कारों का पालन करेंगे। धर्म से संबंधित कार्यों में बढ़ चढ़कर भाग लेंगे। ईश्वरीय शक्ति पर आपकी पूर्ण श्रद्धा रहेगी। आप इस अवधि में दान, पूजा पाठ और परोपकार संबंधी कार्य संपन्न करेंगे। किसी धार्मिक आयोजन का भी हिस्सा बन सकते हैं। पहले से सोची हुई कोई यात्रा संपन्न हो सकती है। मित्र भी सहायता करने के लिए तत्पर रहेंगे। दोस्तों, 21 फरवरी तक शुक्र का गोचर हर प्रकार से शुभ रहेगा। 21 फरवरी को शुक्र कर्म भाव में प्रवेश कर जाएंगे। दोस्तों, कर्म भाव पर शुक्र की शत्रु ग्रह सूर्य के साथ युति बनेगी। सूर्य की स्थिति पहले से ही मजबूत बनी हुई है, इसलिए इस भाव में शुक्र के मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। शुक्र की चतुर्थ भाव पर दृष्टि के फलस्वरूप भूमि, भवन और वाहन संबंधी सुख में वृद्धि होगी, परंतु शुक्र पर सूर्य के प्रभाव के कारण पत्नी के स्वास्थ्य और स्वभाव पर कुछ विपरीत परिवर्तन देखने को मिल सकता है। दाम्पत्य भाव पर केतु का गोचर पहले से ही दाम्पत्य जीवन को प्रभावित कर रहा है, इसलिए पत्नी के साथ तालमेल एवं मधुरता बनाए रखें। दोस्तों, चौथा राशि परिवर्तन है मंगल का। दोस्तों, 22 फरवरी तक मंगल अपने ही राशि में विराजमान होकर द्वादश भाव पर गोचर करेंगे। मंगल के गोचर से विदेश से तार जुड़ेंगे तथा विदेश संबंधी अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। अपने व्यापार का विस्तार विदेश तक करने के इच्छुक दोस्तों के लिए मंगल का गोचर अति उत्तम साबित होगा। दोस्तों, द्वादश भाव में मंगल के प्रभाव से आप व्यर्थ के व्ययों के प्रति सचेत रहें, फालतू के खर्चों पर लगाम लगाएं। दोस्तों, 22 फरवरी को मंगल प्रथम भाव में प्रवेश करेंगे, अर्थात आपकी राशि में प्रवेश करेंगे, जहां पर मंगल का अति शत्रु ग्रह राहु पहले से ही विराजमान है। राशि में मंगल के प्रभाव से आप में नवीन ऊर्जा शक्ति का संचार होगा। दोस्तों, यह ऊर्जा शक्ति आपकी नस नस में जोश भर देगी। यह जोश आपको आगे बढ़ने, कुछ नया तथा बड़ा करने के लिए प्रेरित करेगा। ऊर्जा की अधिकता से आपके स्वभाव में क्रोध का भाव भी देखने को मिलेगा। इस समय क्रोध पर नियंत्रण रखें, नहीं तो बनते कार्य भी बिगड़ सकते हैं। दोस्तों, कुल मिलाकर यह माह अनुकूल रहेगा। इस माह भाग्य एवं कर्म के सहयोग से लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।